हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ गाजर के पराठे की रेसिपी। बहुत टेस्टी होता है ये और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन है हमें ये रेसिपी आपको पसंद आएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एक बार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम बनाते हैं गाजर के पराठे। गाजर के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे आधा केजी गाजर लिए हैं। इसे अच्छे से छिल के साफ़ कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसे घिस लेते हैं। इसे कद्दूकस करना है हमें। तो पूरे गाजर को हम पहले कद्दूकस कर लेंगे। यहाँ पे पूरे गाजर को हम कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो थोड़ा सा नमक डाल के इसे हम अच्छे से मिला के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो नमक को पूरे गाजर में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे पाँच मिनट के लिए हम छोड़ दिए थे। अब पाँच मिनट हो गया है तो हम एक बड़ा सा बाउल लिए हैं। इसके ऊपर हम डाल रहे हैं कॉटन का कपड़ा। इसमें पूरे गाजर को हम रख लेंगे और इसे दबा दबा के पूरे पानी को हम निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कैसे गाजर में से पूरे पानी को हमें निकाल लेना है। तो इसे अच्छे से दबा दबा के हम पूरे पानी को निकाल लेंगे। आप कोई सा भी कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं, थोड़ा सा पतला हो कपड़ा तो अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे पूरे पानी को हम निचोड़ लिए हैं, गाजर को हम अलग रख देते हैं। और ये जो पानी है ना, गाजर का पानी जो निकला है, इसमें हम आटा गूँदेंगे। आटे में हम नमक नहीं डालेंगे क्योंकि इस पानी में नमक है। तो यहाँ पे हम आटा ले लिए हैं। पहले हम इस पानी में आटे को मिक्स करेंगे, उसके बाद और पानी की ज़रूरत हुई तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम आटे को गूँद लेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। आटे को अच्छे से हम गूँद लेंगे। एक सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और तेल लगा के आटे को और थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। यहाँ पे आटा हम गूँद लिए हैं। अब इसे हम ढक के रख देते हैं दस मिनट के लिए सेट होने के लिए। तो आटा को हम रख दिए हैं सेट होने के लिए। अब यहाँ पे जो ये गाजर में से हम पानी निकाल लिए हैं और ये गाजर जो बचा है ना, उसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अच्छे से हम फैला लेंगे गाजर को। अब इसमें हम डाल रहे हैं हरी मिर्ची को महीन चॉप कर लिए हैं और ये लहसुन और अदरक, इसे हम कद्दूकस कर लिए हैं। तो ये तीनों हम इसमें डाल लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे कटे हुए धनिया का पत्ता। तो धनिया का पत्ता भी हम डालिए। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया का पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच भुना जीरा पाउडर।
तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पूरे मसाले को अच्छे से गाजर में मिक्स करना है। अगर आप अदरक लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। तो पूरे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें हम नमक भी ऐड कर लेते हैं क्योंकि हमें अभी ही बनाना है। अगर आपको अभी नहीं बनाना है तो नमक नहीं मिलाइएगा, नमक बनाने के टाइम में इसमें मिलाइएगा। तो हम अभी ही पराठे बनाएंगे इसलिए हम नमक भी मिला लिए हैं। टेस्ट के अनुसार हम यहाँ पे नमक मिला लिए और ये अच्छे से मिक्स हो गया है, आप देख सकते हैं। स्टफिंग हमारा तैयार है। हम यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा ले लिए और आटा भी हमारा सेट हो गया है जो गूंद के रखे थे। तो इसे अच्छे से एक बार हम और मिक्स कर लेते हैं। तो आटा को थोड़ा सा हम सॉफ्ट कर लेंगे मसल मसल के फिर से, और इसके बाद हम पेड़ा कट कर लेंगे। आप जितना बड़ा पराठा बनाना चाहते हैं, बड़ा छोटा, उस साइज़ के पेड़े बना लीजिए। एक पेड़े को हम हाथ में लेके प्लेन कर लेंगे, फिर सूखे आटे में लपेट के दोनों हाथों की सहायता से हम बीच में कुएं जैसा बना लेंगे। जैसे किसी भी पराठे में बनाते हैं ना, तो वैसे ही बना लेंगे। अब इसमें हम ये स्टफिंग जो बनाए हैं गाजर का वो डालेंगे और इसे हम बंद कर लेंगे। जितना भी डालना चाहते हैं आप उतना डाल लीजिए, ज़्यादा कम आप अपने पसंद से डाल सकते हैं। अब इसे हम बंद करके फिर से प्लेन कर लेंगे। सूखे आटे में लपेट के दोनों हाथों की सहायता से हम फिर इसे थोड़ा सा बड़ा कर लिए हैं। अब इसे हम बेल लेंगे। बहुत आसानी से आप इसे बेल सकते हैं, बिल्कुल ये चिपकता भी नहीं है और अगर फूट भी गया ना तो भी आप इसे आसानी से बेल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता इसे बेलने में। आप देख सकते हैं, आप अपने पसंद से मोटा पतला जैसा पराठा रखना चाहते हैं वैसे रख सकते हैं। तो यहाँ पे एक पराठा हमारा बनके तैयार हो गया है। सेम प्रोसेस से बाकी सारे पराठे हम बना लेंगे। गैस पे हम तावा चढ़ाए हैं, तावा हमारा गर्म हो चुका है। तो चलिए अब हम पराठे सेक लेते हैं। तो पराठे को हम तवा पे रख देंगे। एक साइड का कलर चेंज हो जाएगा, आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है तो हम पलट दिए हैं। अब इसके ऊपर आप जो भी पसंद करते हैं, घी ऑयल वो लगा सकते हैं और इसे अच्छे से दबा दबा के आप फुला सकते हैं। आप देख सकते हैं ये कैसे फूल भी रहा है। तो इसे अच्छे से हम सेक लेंगे। तो यहाँ पे एक पराठा हमारा बन गया है, आप देख सकते हैं। सेम प्रोसेस से बाकी सारे पराठे हम सेक लेंगे। gajar ke parathe बनाना बहुत आसान है और ये बहुत टेस्टी भी बनता है और ये हेल्दी भी होता है। गाजर में से जो जूस निकलता है ना, उसे फेंकिएगा नहीं, उसमें आटे को ज़रूर गूंदिएगा, उससे बहुत अच्छा एक फ्लेवर आता है, पराठे का बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
तो गाजर के जूस में आटे को ज़रूर गूंदिएगा। और यहाँ पे हम सारे पराठे सेक लिए, आप देख सकते हैं। ये पराठे आप अचार, दही, चटनी किसी के साथ खा सकते हैं। बटर के साथ भी ये पराठे बहुत टेस्टी लगता है और ये पराठे बच्चे बड़े सबको पसंद आते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन है हमें ये रेसिपी आपको पसंद आएगा। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में।